Ganesh Chaturthi पर नई संसद में विशेष सत्र होगा और विधिवत पूजा के साथ नई संसद भवन में प्रवेश होगा। संसद के कर्मचारियों को नई पोशाक भी मिलेगी। साथ ही सूत्रों के हवाले से जो जानकारियां मिल रही हैं उसके मुताबिक कर्मचारियों की शर्ट गहरे गुलाबी रंग की होगी, साथ ही कर्मचारियों की पैंट खाकी रंग की होगी। तो कुछ इस रंगत के अंदर संसद का स्टाफ नजर आएगा। शर्ट पर कमल का फूल भी बना होगा। दोनों सदनों के मार्शल की ड्रेस भी बदलेगी, ये भी जानकारी मिल रही है। साथ ही दोनों सदनों के मार्शल मणिपुर की पगड़ी पहनेंगे। संसद के सुरक्षाकर्मियों की ड्रेस भी बदलेगी। तो संसद के नए भवन के अंदर अगला सत्र जो विशेष सत्र बुलाया जा रहा है, अठारह से बाईस सितंबर तक ये विशेष सत्र होगा और ganesh Chaturthi के मौके पर नए संसद भवन के अंदर संसद की बैठक से शुरुआत होगी और इसके लिए तमाम इंतजाम किए गए हैं, जिसके अंदर जो संसद का जो स्टाफ है और खास तौर पर जो मार्शल है उनके पहनावे में भी बदलाव किया गया है। सुरक्षाकर्मियों की ड्रेस भी बदलेगी, ये सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है। साथ ही कर्मचारियों की पैंट खाकी रंग की होगी, शर्ट गुलाबी रंग की होगी और शर्ट पर कमल का फूल भी अंकित होगा। गहरे गुलाबी रंग की शर्ट पहने नजर आएगा संसद का स्टाफ, ये जानकारी मिल रही है। साथ ही उनके शर्ट पर कमल का फूल भी बना होगा, ये भी जानकारी मिल रही है। तो भारत में काफी पवित्र और राष्ट्रीय पुष्प माना जाता है कमल, और ये कमल का पुष्प संसद में कर्मचारियों के पहनावे के ऊपर भी अंकित होगा, उनके शर्ट के ऊपर भी ये कमल का फूल अंकित होगा। कर्मचारियों की शर्ट गहरे गुलाबी रंग की होगी और साथ ही पैंट खाकी कलर की होगी। ganesh Chaturthi पर नई संसद में विशेष सत्र आयोजित किया जाएगा, जिसके लिए तमाम तैयारियां की गई हैं। और संसद के भवन में पीठासीन अधिकारियों के पास में जो मार्शल खड़े होते हैं, उन मार्शलों के सर पर आपको मणिपुरी टोपी भी नजर आएगी। संसद कर्मचारियों के लिए नई पोशाक तय की गई है। दोनों सदनों में मार्शल की ड्रेस भी बदलेगी, ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। और साथ ही आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से पहनावा होगा, ये तस्वीर भी आपको बता रहे हैं। कुछ इस तरीके की पोशाक में नजर आएगा संसद का स्टाफ। नया संसद भवन की तस्वीर के साथ साथ आपको बता रहे हैं वो पहनावे की तस्वीर, वो पोशाक जिसके अंदर संसद का स्टाफ नजर आएगा। तो अब तक संसद के स्टाफ की जो का जो पहनावा था वो पाश्चात्य शैली में था, लेकिन उसमें अब भारतीयता की छाप भी नजर आएगी।
Zee News.